ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS और I N N seven में आप सभी का खैर मकदम है। रियासत कांग्रेस पार्टी के लिए आज का दिन बड़ा अहम रहा, इसलिए कि आज यौम हल्फ यानी कि प्रतिज्ञा दिन मनाया गया। आज ही के दिन कांग्रेस के बुजुर्ग और तजुर्बेकार कायद डी के शिवकुमार को कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर के तौर पर हलफ लिया जा रही है। सतीश जारकिहोली को वर्किंग प्रेसिडेंट बनाया गया। ईश्वर खंडरे और सलीम अहमद को केपीसीसी अकलियती मोर्चा की जिम्मेदारी दी गई। पूरे रियासत में आज बड़े ही शानदार तरीके से प्रतिज्ञा दिन मनाया गया। बेंगलोर के मरकजी दफ्तर में डी के शिवकुमार ने सदारत का ओहदा लेने के बाद तकरीर में कहा कि देश में बढ़ते मजहबी तशद्दुद और तमाम बिगड़ते हालात को फिर से सही दिशा देने के लिए कांग्रेस पार्टी को नए दमखम के साथ मैदान में आना है। पूरे रियासत में लाखों कारकुनान ने देश की फलाह बहबूदी और कांग्रेस पार्टी के उसूलों पर चलकर गांव, शहर, रियासत और मुल्क को बेहतर बनाने की कसम खाई। सदर पार्टी डी के शिवकुमार के इस हल्फ लेने के इजलास में जूम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 10 लाख से भी ज्यादा कारकुनान ने हिस्सा लिया, जिसमें 7,800 से भी जायद मकामात से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हलफ लिया गया। हलफ में संविधान को पढ़ा गया और कांग्रेस पार्टी के हलफ को दोहराया गया, जिसमें देश की एकता अखंडता को बरकरार रखने के साथ भाईचारे इत्तेहाद को मजबूत करने की बात कही गई। बेलगाम जिला कांग्रेस दफ्तर में भी साबिक एम एल ए जनाब फिरोज सेठ साहब, बेलगाम शहर कांग्रेस सदर राजू सेठ साहब, कांग्रेस यूथ सदर फैजान सेठ साहब, बेलगाम वक्फ बोर्ड चेयरमैन गफूर वाले, बेलगाम जिला सदर विनय नावलगट्टी और दिगर कांग्रेस के जिम्मेदारान मौजूद थे और उन्होंने भी ऑनलाइन जूम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कांग्रेस पार्टी के लिए जद्दोजहद करने की कसम खाई। अगर सही में सोचा जाए तो कांग्रेस पार्टी को इस वक्त ताकतवर विपक्ष का किरदार निभाना था, पर ऐसा लग रहा है कि भाजपा के सामने कोई विपक्ष है ही नहीं और इसीलिए ना सिर्फ रियासत में बल्कि पूरे देश में एक तरफा फैसले लिए जा रहे हैं और मनमानी कारोबार चलाया जा रहा है। आज कुछ डी के शिवकुमार ने जिम्मेदारी संभालने के बाद कुछ उम्मीद कह सकते हैं जरूर जागी है और कारकुनान में भी कुछ हद तक ताजगी दिखाई दे रही थी। कांग्रेस जो कभी भारत में सबसे ताकतवर पार्टी थी, आज भाजपा के सामने काफी कमजोर नजर आ रही है। अब सवाल यही उठता है कि क्या भाजपा को वोट आवाम ने तरक्की के लिए दिए थे या देश में मजहबी तशद्दुद फैलाने के लिए? जो भी हो, भाजपा को देश की जनता ने दो बार अक्सरियत से वोट देकर कामयाब बना था, पर अब आवाम भाजपा की तमाम नीतियों से परेशान है। जब से मोदी हुकूमत आई है, कुछ लम्हों के लिए भी सुकून मयस्सर नहीं हो रहा, ऐसा अवाम का कहना है। एक अरसे से राम मंदिर, मॉब लिंचिंग, गोरक्षा, एनआरसी, सीएए, ट्रिपल तलाक, मजहबी तशद्दुद में मुलव्विस कर लोगों को गुमराह किया जा रहा है। लिहाजा जहनों को मुंतशिर कर असल मौजू से ध्यान को हटाने का फार्मूला अवाम की समझ में अब आने लगा है। कुछ अब अंधभक्त भी मोदी विरोधी बनते दिखाई दे रहे हैं। लिहाजा अवाम अब हुकूमत को बदलना चाहती है। एक बार फिर सत्ता बदल यानी हुकूमत बदलने के आसार तो नजर आ रहे हैं। वक्त फिर बदलता दिखाई दे रहा है। जरूरत है कांग्रेस हो या कोई दिगर पार्टी, भाजपा को अगर हुकूमत से इख्तदार से बेदखल करने के लिए कोशिश जद्दोजहद करनी है, कामयाब हो सकती है। अगर ये जद्दोजहद करते हैं तो यकीनन कामयाब हो सकते हैं, इसलिए कि अवाम अब और धोखा नहीं खाना चाहती। कांग्रेस पार्टी के डी के शिवकुमार काफ़ी जहनी और तजुर्बेकार माने जाते हैं। कर्नाटक सियासत में इनका अपना एक मकाम है। आज यकीनन कांग्रेस के लिए नई शुरुआत कह सकते हैं। वैसे भी भाजपा की हुकूमत को हमेशा खतरा कर्नाटक से ही रहा है। कर्नाटक भाजपा के लिए पहली कील न साबित हो जाए। अब कांग्रेस पार्टी अब अपने खोए भरोसे को एक बार फिर कैसे हासिल करती है या फिर भाजपा कोई नई तरकीब के साथ अवाम के जहनों को मोड़ने में कामयाब होती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।